पुण्यार्जक हैं श्री सुरेंद्र कुमार मोदी, श्रीमती सुधा मोदी, पुत्र एवं पुत्रवधु श्री सुदीप कुमार मोदी, श्रीमती हेमा मोदी, भाई एवं भाभी श्री राकेश कुमार मोदी, श्रीमती कीर्ति मोदी, श्री सतीश कुमार मोदी, श्रीमती सरिता मोदी, भतीजा एवं भतीजी प्रियंक मोदी, सची मोदी, सम्यक मोदी, श्रेया अनिका, अव्यय अव्यान मोदी एवं समस्त मोदी परिवार, Katni, Madhya Pradesh. Firm Surendra stationery mart, Katni, Madhya Pradesh. Modi enterprises, Katni, Madhya Pradesh.
कल्याण आलोचना में ये कहा जा रहा है कि कैसी कैसी दुर्लभता से जीव आगे बढ़ रहा है। गाथा नंबर सातवीं आपके सामने है, देखिए मिलान करें। अन्नोनम खज्जंता जी, हाँ, जीवा पाबंति दारुणम दुखम नहुते सिंपज्जति कह पाबई धम्म मई सुनो। अन्नोनम खज्जंता जीवा पाबंति दारुणम दुखम नहुते सिंपज्जति कह पाबई धम्म मई सुनो। अन्योन्यम क्रुध्यन्ते जीवाः प्राप्नुवन्ति दारुणम दुखम न खलु तेषां पर्याप्ति कथं प्राप्नोति धर्मति शून्यः। जीवाः बेजीव क्रोध करते हुए, क्रुध्यन्ते खज्जंता, बेजीव क्रोध करते हुए अन्नोनम खज्जंता परस्पर एक दूसरे का भक्षण करते हैं। अब जीव बन गए तो एक दूसरे पर गुस्सा करते हुए एक दूसरे का भक्षण करते रहते हैं। कमजोर को बलवान दबाता रहता है, जिसका दाव जब लग जाता है तब वह उस पर भारी पड़ जाता है। इसलिए कहा जीवा अन्नोनम खज्जंता, बेजीव क्रोध करते हुए परस्पर एक दूसरे का भक्षण करते हैं। दारुणम दुखम पावंती, अत्यंत घोर दुख को प्राप्त करते हैं।
अत्यंत घोर दुख को प्राप्त करते हैं। तेसिम उन जीवों में पज्जति पर्याप्ति नहु पूर्ण नहीं होती। मई सुनो मति शून्य बेजीव कह पावे धम्मो, कैसे पावेंगे धर्म को? धर्म को प्राप्त नहीं कर सकते। अज्ञान अवस्था में जीव कसाय के प्रभाव में प्रभावित होकर के भटकता रहता है। सबल निर्बल को पकड़ता रहता है। बड़े बड़े जीव छोटे छोटे जीवों को पकड़ते रहते हैं। चूहे को बिल्ली का डर लगता है। किसका डर लगता है? चूहे को किसका डर लगता है? बिल्ली का डर लगता है। अब चूहे को बिल्ली का डर लग रहा तो बिल्ली ही सबसे बड़ी हो गई क्या? चूहों के सामने बिल्ली राजा भले बन जाए, लेकिन वह राजा बनी हुई बिल्ली कुत्तों के सामने, कुत्तों के सामने चूहे जैसी बनी रहती है। चूहे को बिल्ली का भय सताता है, बिल्ली को कुत्तों का भय सताता है। अच्छा देखो, चूहा हो तो चूहे को शेर से डर नहीं रहता, चूहा को शेर से डर नहीं लगता। शेर के आसपास घूमता रहे तो शेर भी कछु नहीं करता उसको, शेर उसकी तरफ देखता ही नहीं है, क्यों? शेर के हिसाब का नहीं है ना, <laughs> वो शेर के हिसाब का नहीं है। मतलब देखो, शेर का बैर चूहे से नहीं है, बिल्ली का बैर शेर से नहीं है, बिल्ली का बैर चूहे से है। चूहे को किसका डर है? चूहे को बिल्ली का डर है। चूहा शेरों के आसपास घूमता फिरता रहे तो चूहा भी निश्चिंत रहता है, उसको समझ में नहीं आता कि शेर हमारा कुछ बिगाड़ेगा। और शेर भी सोचता है कि ये हमारे कोई काम का, ये हमारे काम का ही नहीं है। शेर चूहे में कोई अपनी ताकत थोड़ी लगाता है। तो चूहे को डर लगता है बिल्ली का, और बिल्ली को डर लगता है कुत्ते का। कुत्ते को डर किसका लगता है? आदमी का समझ लो, या व्याघ्र का समझ लो। हैं, व्याघ्र जो होता ना, उससे कुत्ता डरता है, और व्याघ्र को भी डर लगता है। मतलब क्रम क्रम से सभी एक दूसरे से डरते जाते हैं।
और आप कहो कि शेर निडर रहता है, निर्भीक रहता है, जंगल का राजा रहता, तो भैया शेर भी डरता है। बालों वाला शेर हो तो अग्नि से डरता है और मनुष्य से डरता है, इंसान से डरता है। अगर ज्यादा भीड़ भाड़ देखे तो पहले तो वो भागने की कोशिश करता है, आ बैल मुझे मार, कोई उलझने के लिए नहीं आता है। अब जब आमने ही सामना हो जाए तो फिर अपनी ताकत दिखाता है कि हम किसी से कम नहीं। हर जानवर एक दूसरे से डरता ही है, भय संज्ञा सभी में है। संसार में ऐसा कोई जीव नहीं है जिसको भय संज्ञा ना हो। देखो, जंगल अंगल में कोई शाम होने लगे तो आदमी को डर लगता है, अरे भैया बहुत घनघोर जंगल, अब और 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 अभी तो खत्म ही नहीं हो रहा है जंगल, क्या करेंगे रात में। और जैसे ही दिखे, नहीं नहीं बस जानवर देखने लगे, गांव आ गया। अब गांव किसका है, कौन सी समाज है, क्या है, ये बात की बात है। गांव देखने लगा ना तो हिम्मत बन जाती कि भैया आदमी है अपने ते टिक जे हैं, रहता कि नहीं रहता। हम्म जानवर भी जंगल में भटक जाए तो भागता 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 आता, हम अकेले रह गए, अकेले रह गए। और जब उसको झुंड दिख जाता है ना अपना, ऐसा हो जाता अरे ठीक है ठीक है ठीक है आ गए। तो आदमी के मन में डर तो है ही, भय संज्ञा है, आहार की संज्ञा है, सब लगी हुई है। तो ऐसी भय संज्ञा में निश्चिंतता कहाँ मिलती है? जब कोई सहारा दे दे, जब कोई आसरा दे दे, तो फिर उसको निश्चिंतता हो जाती है। क्या कह रहे हैं देखो, क्रोधाविष्ट होते हुए बेजीव परस्पर एक दूसरे का भक्षण करते हुए अत्यंत दारुण दुख को प्राप्त करते हैं। क्रोधाविष्ट होते हुए बेजीव परस्पर एक दूसरे का भक्षण करते हुए अत्यंत दारुण दुख को प्राप्त करते हैं। पर्याप्ति पूर्ण नहीं होने के कारण मति शून्य बेजीव, अब पर्याप्ति पूर्ण हुई नहीं है, मन पर्याप्ति आई नहीं है। अब मन पर्याप्ति नहीं आई तो मति शून्य रहेंगे, विचार नहीं, विवेक नहीं, बुद्धि नहीं, क्योंकि मन आने पर ही ये सब काम होते हैं। मन ही नहीं है तो फिर विचार नहीं, मति शून्यता। तो पर्याप्ति पूर्ण नहीं होने के कारण मति शून्य बेजीव धर्म को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। और जब मन ही नहीं है मति ही नहीं है, बुद्धि ही नहीं है, विचार ही नहीं है, विवेक ही नहीं है, तो फिर धर्म का पालन कैसे होगा? तत्व कुतत्व का ज्ञान कैसे होगा? अच्छे बुरे का ज्ञान कैसे होगा? मन हो तो ये सब बातें बनेंगी, और मन ही नहीं है तो फिर काम बनने वाला नहीं है। इसलिए जब मन जैसी पर्याप्ति है ही नहीं तो मति शून्य बेजीव धर्म को प्राप्त नहीं कर पाते। अरे मन की पर्याप्ति पूर्ण हो भी जाए और मति मंदता हो, मंद बुद्धि हो जाए कोई, मन है फिर भी मंद बुद्धि हो जाते हैं। अब मंद बुद्धि हो जाते हैं, उनको अपने खाने पीने का ख्याल नहीं है, नहाने उठने बैठने का ख्याल नहीं है, कपड़े पहने नहीं पहने यही ख्याल नहीं है। तो अब यही ख्याल नहीं तो फिर धर्म की बात क्या करेंगे? धर्म और अधर्म का अंतर ही नहीं मालूम उनको। अरे दैनिक दिनचर्या ही नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? बुद्धि विकसित नहीं हुई ना, मन डेवलप नहीं हुआ है। तो इस तरह से ये स्थितियां हैं और ऐसी अवस्थाओं में जीव एक दूसरे को परेशान करते हैं, एक दूसरे से डरते हैं और एक दूसरे का भक्षण करके अपना उदर पोषण करते हैं, जीवन का निर्वाह करते हैं। क्या करते हैं? जीवन का निर्वाह करते हैं। त्रियंच जीव एक दूसरे पर ही तो आश्रित है ना। मनुष्य हो तो फिर भी विवेक रखे कि सामने वाले को मारें कि ना मारें, लेकिन त्रियंच के लिए क्या है? अरे चिड़िया देखो, कौआ देखो, कबूतर देखो, ये अपनी उदर पूर्ति कैसे करते हैं? अनाज के दाने मिल गए तो उससे कर लेते हैं, नहीं है तो कीड़े मकोड़े पकड़ते रहते हैं। पकड़ते कि नहीं पकड़ते? समुद्र के अंदर मछलियां हैं, अब मछली क्या करती? बड़ी मछली छोटी को पकड़ती रहती है। सांप मेंढक को पकड़ते रहते हैं, मेंढक मछलियों को पकड़ते रहते हैं। सांप के लिए मोर पकड़ता रहता है, मोर को भी किसी से डर लगता है, लगता कि नहीं लगता? मोर को भी कोई ना कोई मार देता है। तो ये एक दूसरे अपने उदर पूर्ति के लिए एक दूसरे का घात करते रहते हैं। कितनी बढ़िया बात लिखी। देखो, क्रोध से आविष्ट, क्रोधित होकर के लड़ पड़ते, झगड़ पड़ते, विरोधी प्रकृति के जीव जंगलों में मिल जाते हैं, झगड़ पड़ते हैं। सांडों में, सजाती में भी झगड़े हो जाते हैं, विजाति में तो होते ही रहते हैं। कभी-कभी अपने मन का काम ना होने से सजाती जीवों में भी झगड़े हो जाते हैं। विजाति में तो झगड़े होते रहते हैं, अरे सगे कुल कुटुंब में हो जाते झगड़े। मनुष्यों को देखो, जानवरों की चर्चा कर रहे, मनुष्यों में तो देखो। और फिर जानवरों में भी प्रकृति विरुद्धता बनी रहती है। तो ऐसे एक दूसरे का भक्षण करते हुए अपना जीवन यापन करते रहते हैं। परेशानियां तो बहुत हैं। कौन सी गति में परेशानी नहीं है बताओ? चारों गतियों में से कौन सी गति में परेशानी नहीं है? तुम कहो नरकों में बहुत परेशानी है, बात मान ली। फिर आप कहोगे नहीं त्रियंचों में कम है, तो त्रियंचों की परेशानी उनसे पूछो। भूख प्यास, किसी ने पाल पोस लिया है तो पराश्रित हो गया, स्वतंत्र है तो अब मिला नहीं मिला है, सब अपना पेट भरने को निकला है, भूखा प्यासा जानवर अपना पेट भरने को निकला और उसी को किसी ने शिकार बना लिया। अब बताओ, भूखा पेट, पेट भरने के उसमें निकला, कुछ मिल जाए कुछ खा पी लेंगे, तो वो दूसरे जीव को खाने की भावना से निकला, उसी को किसी जीव ने पकड़ लिया, क्या जीवन तमाम हो गया। ऐसी स्थितियां बनती रहती हैं। तिर्यंच गति के बहुत धोखे हैं, प्रत्यक्ष देखने में आते। बीमारियां हो जाती, दवाई कौन दे रहा, सर्दी गर्मी खान पान बहुत मुश्किल है। पहले तो पशुपालन होता था तो तिर्यंचों की कुशल थी, अब तो पशुपालन भी बंद हो गया। तिर्यंचों, जितने तिर्यंच पाले जा रहे हैं ना, बस है, दुधारू पशु दूध डेयरी के हिसाब से भले पाल लिए जाएं, लेकिन बाकी तो अच्छे मोटे ताजे करो और कत्ल खाने भेजो। चाहे मुर्गी पालन हो, चाहे सुअर पालन हो, चाहे ये पालन हो, चाहे वो पालन हो, इनको सबको इसलिए पाल पोस रहे हैं कि व्यापार करेंगे, धंधा करेंगे, पैसा कमाएंगे। कुछ नहीं, सब फालतू बातें हैं। हैं तो तिर्यंच गति में दुख है, मनुष्य गति के दुख भी तो बहुत है ना, नहीं है क्या?
जो दुखी होता है, जो परेशान होता है, उसी को जानकारी है कि मनुष्य गति के दुख कितने हैं। देवों में, हाँ हाँ देवों में दुख नहीं है। अच्छा, देवों में दुख नहीं है, पूछो तो देवों से। सम्यक दृष्टि भव्यात्मा इंद्रादिगण है, उनको भले कोई दुख नहीं हो, लेकिन निचले स्वर्गों में अपने से बड़े स्वर्ग के देवों की विभूति देख करके, इंद्रों की विभूति देख करके मन में कितनी परेशानी होती है, मानसिक संताप कितना होता है। शारीरिक संताप भले कम हो, पर मानसिक संताप उनको बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे में देव दुर्गति हो जाती है। मिथ्या दृष्टि अवस्था में देव ईर्षा करने लगते हैं, दूसरों का वैभव देख करके जलने लगते हैं और अंत अंत में अपनी दुर्गति भी कर लेते हैं। उनमें भी कैटेगरियां हैं, इंद्र है, सामान्य है, त्रायस्त्र, पारिषद, आत्मरक्ष, लोकपाल, अनेक प्रकीर्णक, आभियोग, किलविषक, ये सारे इनमें पुण्य पाप देखा जाता है। इस तरह से इस गाथा का सार। पर्याप्ति किसे कहते हैं? आहार वर्गना, भाषा वर्गना और मनोवर्गना के परमाणुओं को शरीर तथा इंद्रियादि रूप परिणामों की शक्ति की पूर्णता को पर्याप्ति कहते हैं। इनमें परिणमन कराने की शक्ति की पूर्णता को पर्याप्ति कहते हैं। पर्याप्तियां कितनी हैं? छह। आहार, शरीर, इंद्रिय, श्वासोश्वास, भाषा और मन, ये छह पर्याप्तियां हैं। मति शून्यता का अर्थ क्या है? मति शून्य अर्थात मन बुद्धि से रहित बेजीव धर्म का पालन नहीं कर पाते हैं। इस तरह दोहा देखो, मिलान करो। एक दूजे का जीव वे भक्षण कर दे त्रास, एक दूजे का जीव वे भक्षण कर दे त्रास, अपर्याप्ति मति शून्य बे पाए धर्म नहीं खास। अपर्याप्तक अवस्था में मति शून्य बने रह करके वो विशेष खास धर्म को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। एक एक दूजे का जीवे भक्षण करते हैं, दे त्रास, परेशान करते रहते हैं, त्रास देते रहते हैं, कष्ट देते हैं और भक्षण करके अपनी उदर पूर्ति करते रहते हैं। इस तरह से सारांश क्या हुआ कि तिर्यंच गति के जीवों में हमेशा भय बना रहता है, निश्चिंतता नहीं आती है, छिपते हैं और इसलिए कई तिर्यंच दिन में नहीं निकलते हैं, दिन में छिपे बैठे रहते हैं। जब संचार आवागमन कम हो जाता है मनुष्यों का, तो वो अपनी उदर पूर्ति के लिए निकलते हैं। उतने में ही वो निकला था अपना पेट भरने के लिए और घात लगाए दूसरा कोई बैठा था, जानवर, उसने उस पर हमला कर दिया, उसको ही दबोच लिया दबोच लिया, उसका जीवन तमाम हो जाता है। इस तरह से तिर्यंच अवस्था में दारुण दुखों की चर्चा इस गाथा के माध्यम से की गई है। वैसे भी छह ढाला में, पहली ढाल में चार गतियों के परिभ्रमण में चारों गतियों के दुख तो बतलाए गए हैं। सभी जानते हैं संसार में सुख है ही नहीं, जो कुछ भी सुख है मान रहे हैं या मिल रहा है, ये सब इंद्रियाधीन, इंद्रियों के आश्रित सुविधाओं वाला सुख है। स्थायी सुख, आत्मिक सुख संसार में नहीं है, वह तो परमार्थ में है, आत्म कल्याण के मार्ग में ही है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री सुरेंद्र कुमार मोदी, श्रीमती सुधा मोदी, पुत्र एवं पुत्रवधु श्री सुदीप कुमार मोदी, श्रीमती हेमा मोदी, भाई एवं भाभी श्री राकेश कुमार मोदी, श्रीमती कीर्ति मोदी, श्री सतीश कुमार मोदी, श्रीमती सरिता मोदी, भतीजा एवं भतीजी प्रियंक मोदी, सची मोदी, सम्यक मोदी, श्रेया अनिका, अव्यय अव्यान मोदी एवं समस्त मोदी परिवार, Katni, Madhya Pradesh. Firm Surendra stationery mart, Katni, Madhya Pradesh. Modi enterprises, Katni, Madhya Pradesh.